प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल studywithpradeep में। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं जो है पीजीटी एग्जाम के बारे में। पीजीटी केवीएस की जो वैकेंसी आई है उसके बारे में एक एक करके हम समझने वाले हैं कि पीजीटी में selection process क्या है, पीजीटी का syllabus क्या है और उस syllabus के अकॉर्डिंग बेस्ट बुक क्या हो सकती है, उसी पे चर्चा करने वाले। चूँकि इसके पहले वीडियो में हमने PGT biology के बारे में पूरा डिटेल आपके साथ चर्चा की थी। जितने भी हमारे मित्र बायोलॉजी वाले हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, चैनल का हिस्सा बने, जिससे आपको लाभ मिलेगा। अगर हम पीजीटी syllabus की बात करते हैं, direct requirement of the PGT, तो इसकी अगर हम बात करें तो पहला जो आपका पेपर होगा, हमने आपको एक, एक वीडियो के माध्यम से और हमने सीडीपी के लिए बुक और जो है आपके हिंदी ग्रामर के लिए, इंग्लिश ग्रामर के लिए, इन सब के लिए बुक बता दी। फिर से एक बार हम आपको एक चर्चा में ला देते हैं और ध्यान से एक बात ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे कोई भी बुक ऐसी नहीं बताई जा रही जिससे पब्लिकेशन से हमें पैसा खाना या आप हमारे किसी भी साइट से आप परचेज करिए, नहीं, वो बुक आपको मार्केट में मिल जाएंगी। जो बुक आपको बताई जाएंगी वह आपके लिए बेनिफिशियल होंगी, जो कि मुझे अच्छी लगती है और मुझे लगता है syllabus कवर होगा, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे किसी भी तरह की सेल नहीं लगी हुई है, आप उसे मार्केट से ही परचेज करेंगे। इस बात को आप गौर से सुन लीजिए और समझ लीजिए। कई बार हम अफरा तफरी में या यूट्यूब के एडवर्टाइजमेंट के चक्कर में, फेसबुक के एडवर्टाइजमेंट के चक्कर में हम ऐसी बुक परचेज कर लेते हैं जिसका हमारी लाइफ से कोई मतलब नहीं होता है और हम उसका नुकसान उठाते हैं। एक तरफ तो हम उसके लिए मोटे पैसे खर्च करते हैं, दूसरी तरफ हमारा सिलेक्शन भी नहीं हो पाता। तो इन दोनों चीज़ों को ध्यान रखिएगा। जो मैं बताने चल रहा हूँ आपके लिए बेनिफिशियल है, अगर आप कर पाएंगे तो आपको लाभ मिलेगा। सबसे पहले अगर हम डायरेक्ट यहाँ पे बात करते हैं पीजीटी के लिए, तो इंग्लिश में दस नंबर मिलेगा आपको, हिंदी में दस नंबर मिलेगा, ठीक है। और इसके लिए जो मैंने बुक आपको बताया, दस तक का ग्रामर, दस तक का ग्रामर और दस तक का व्याकरण आपको एनसीईआरटी से तैयार करना है। एनसीईआरटी की जो भी बुक आती है उनसे तैयार करना है। चूँकि अगर आप यहाँ देखें, पट, दिया गया पठन कौशल, शब्द सामर्थ्य, व्याकरण और प्रयुक्ति, ये जो चीज़ें हैं ना, ये चीज़ें आपको रीडिंग कंप्रीहेंशन, वर्ड पावर और ग्रामर यूजेज, ये जो चीज़ें हैं ना, ये चीज़ें आसानी से नहीं मिल जाएंगी। मार्केट में बहुत सारी बुक पे ऐसे लिखे रहते हैं कि एनसीईआरटी निचोड़ एनसीईआरटी सार, लेकिन होता कुछ नहीं है, ठीक है। अगर आप देखेंगे ना तो आठ तक की एनसीईआरटी का मैटर भी उसमें नहीं रहता है। इसलिए आप एनसीईआरटी से ही इन चीज़ों को पढ़ेंगे तो आपको बहुत लाभ मिलेगा। दस दूनी बीस नंबर यहाँ से आपके कवर हो जाएंगे। अब मैं आपसे बता रहा था जनरल अवेयरनेस के लिए आपको कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं, आप न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ते रहिए। चूँकि जनरल अवेयरनेस कोई सब्जेक्ट नहीं है, उसकी कोई प्रॉपर बुक नहीं आती है, उसके लिए आप कोई भी वन लाइनर बुक ले लीजिए, लेकिन फिर भी कोई बुक नहीं आती, जीके की कोई भी बुक ले लीजिए। इसके लिए करंट अफेयर्स और जनरल अवेयरनेस के लिए आप हमारे साथ जुड़िए। हम इसका प्रैक्टिस पेपर डेली करवाएंगे और डेली नहीं, सप्ताह में चार दिन करवाएंगे।
और यह प्रैक्टिस पेपर में 20 से 22 क्वेश्चन होंगे और 20 क्वेश्चन लगभग जनरल अवेयरनेस करंट अफेयर्स के 10-10 क्वेश्चन हो गए, दस पाँच क्वेश्चन आपका रीजनिंग का रहेगा उसमें, या पाँच से दस क्वेश्चन रीजनिंग का रहेगा, दस क्वेश्चन पाँच क्वेश्चन से दस क्वेश्चन कंप्यूटर लिटरेसी का रहेगा। टोटल तीस से चालीस क्वेश्चन का आपका प्रैक्टिस पेपर सप्ताह में चार दिन होगा, जो आपके लिए बेनिफिशियल होगा। और यह बीस नंबर आप हमारे ऊपर छोड़ दीजिए, मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि इस बीस नंबर में आप मिनिमम जो स्कोर करेंगे वह आप अठारह से उन्नीस क्वेश्चन का स्कोर करेंगे। ये आप हम पे भरोसा रख के चलिए, नब्बे परसेंट मैं इसमें आपको दिलवा दूंगा। अब बात करते हैं सीडीपी की। ये टोटल सीडीपी आपका चालीस नंबर का आता है, तो ये बड़ी चीज़ है चालीस नंबर की सीडीपी तैयार करना। और चालीस नंबर की सीडीपी के लिए आपको पता है कि आप हिंदी में, तो मैं कोशिश करूंगा कुछ प्रैक्टिस पेपर हिंदी मीडियम से करवाऊंगा, लेकिन मोस्ट स्टूडेंट ऐसे हैं, ज़्यादातर लोग ऐसे हैं जिन्हें हिंदी नहीं इंग्लिश में चाहिए। तीस नंबर यहाँ से मिलता है और दस नंबर आपको यहाँ से मिलेगा, ठीक है। तो ये टोटल आपको जो है कहाँ से, आप जानते हैं सीडीपी के बहुत अच्छे अच्छे टीचर हैं जो पढ़ाते हैं। बुक की बात करें, डॉक्टर मालती शर्मा की बुक आती है, आप उसे परचेज कर सकते हैं। सस्ती बुक है, बहुत महंगी नहीं है, आ, हमें लगता है दो सौ तक नियर अबाउट मिल जाएगी। आप उस बुक को परचेज कर सकते हैं, लेकिन बुक हिंदी में है, तो जो लोग इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं उनके लिए थोड़ी सी परेशानी है, उनके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल है भी नहीं हमारे पास। तो हिंदी की बुक आपको मिल जाएगी हिंदी मीडियम में अगर आप तैयार करेंगे तो। दूसरी चीज़, बहुत से यूट्यूब चैनल पे बहुत से टीचर पढ़ाते हैं, तो वहाँ पे भी आप देख करके अपनी चीज़ें उनके रिकमेंड की हुई बुकों को भी परचेज कर सकते हैं। अब आ जाइए यहाँ पे जो मेन सब्जेक्ट है उसकी बात करते हैं। बायोलॉजी की आज हम बात करने चल रहे थे, और बाकी आपका तीस नंबर का वो क्या होगा, डेमो होगा, तीस नंबर का आपका जो कहते हैं उसे आगे आ जाइए, क्या कहते हैं आपका वाइबा होगा, इंटरव्यू होगा। तो यहाँ पे आ जाते हैं, मेन सब्जेक्ट पे आते हैं, जहाँ पे बायोलॉजी का मेन सब्जेक्ट है, वहाँ पे हम आपके साथ चर्चा करेंगे। और चर्चा में हम बात ला रहे हैं बायोलॉजी के मेन सब्जेक्ट की। कहाँ चला गया, आ, आएगा, हाँ देखिए अब यहाँ पर आ जाते हैं PGT biology के मेन सब्जेक्ट की हम बात करने चल रहे हैं। PGT biology के मेन सब्जेक्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको जो बुक परचेज करनी है वो बुक परचेज करनी है। अब मेरे अकॉर्डिंग आप चलिए तो आपको इतनी बुक परचेज करनी पड़ेगी। पहली बुक आपको ये केमिस्ट्री है, इसके बाद बायोलॉजी है, ठीक है, एक सेकेंड बस आ गए, हाँ बायोलॉजी। पहली बुक मेरे अकॉर्डिंग जो आपको परचेज करनी है, पहले तो आप क्लास एलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी ले लीजिए। देखिए यहाँ पर दिया गया है कौन सी बुक पढ़नी है, एलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी आपको पढ़नी है। पहली बुक आप मार्केट से खरीद लीजिए, पहली सबसे इंपॉर्टेंट बुक। दूसरी बुक आपके लिए जो है इसके साथ साथ एन का जो डिटेल बुक आती है, जो इसका साइड बुक के नाम से हम लोग जानते हैं, तो वो आप चाहें तो प्रदीप पब्लिकेशन के लिए लीजिए, चाहे एबीसी पब्लिकेशन के लिए लीजिए या किसी और पब्लिकेशन के लिए, कोई दिक्कत नहीं। जिस पब्लिकेशन की आपकी इच्छा हो उस पब्लिकेशन की मार्केट में पढ़िए, पढ़ाइए। आप में से मैक्सिमम लोग टीचर हैं, वो सभी लोग इस बात को जानते हैं कि कौन सी बुक बेटर पड़ेगी, तो आप उसे ले सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर हम हिंदी में तैयार करना चाहें, देखिए पेपर आपका हिंदी इंग्लिश तो दोनों लैंग्वेज में रहता है। अगर आप हिंदी में तैयार करना चाहते हैं तो आप किसकी बुक लेंगे, डॉक्टर रमेश गुप्ता की बुक लेंगे और हिंदी मीडियम में भी इसको तैयार कर सकते हैं। लेकिन मुद्दा एक चीज़ आप मेरी बात को मानिए, बायोलॉजी में कई बार कई टर्म ऐसे होते हैं, जैसे आपसे पूछा जाएगा ना तो यहाँ पे जैव विविधता देखने ही पूछा जाएगा, वो दे देंगे बायोडाइवर्सिटी से आप क्या समझते हैं, हिंदी में भी दे देंगे बायोडाइवर्सिटी से आप क्या समझते हैं। अब जैव विविधता देखे, आप जब हिंदी में पढ़ते हैं तो वहाँ जैव विविधता लिखा रहेगा, पेपर में बायोडाइवर्सिटी तो आपके लिए कन्फ्यूजन है। आपसे पूछ लेते हैं जो है कि मोनेरा, अब मोनेरा को मोनेरा ही कहा जाएगा, इंग्लिश में ही है, ठीक है। वायराइड या प्रियान को उसी नाम से पूछ लेते हैं, तो वहाँ पे कन्फ्यूजन क्रिएट होती है। इसलिए हम आपसे कहेंगे कि अगर आप थोड़ी सी भी अवेयरनेस रखते हैं तो आप अपने नॉलेज को बूस्ट करने के लिए हिंदी मीडियम में ज़रूर पढ़ें, लेकिन तैयारी जो है आप इंग्लिश मीडियम में करें। ये दो चीज़ें तो हो गई आपकी बुक की बात। अब प्रैक्टिस पेपर की बात कर लेते हैं। प्रैक्टिस पेपर के लिए आप मार्केट में देखेंगे तो यूथ का प्रैक्टिस पेपर आता है और कई प्रैक्टिस पेपर आते हैं। अगर paper wise subject wise practice paper करना तो ऑब्जेक्टिव बायोलॉजी कोई भी मार्केट से ले लीजिए, बहुत अच्छी अच्छी बुकें मार्केट में ऑब्जेक्टिव बायोलॉजी के जो नीट के अकॉर्डिंग आई हैं, ठीक है। चूँकि syllabus भी आपका इलेवन ट्वेल्थ के बेसिस पे है, तो नीट के अकॉर्डिंग जो भी एनसीईआरटी की बुक आपको मार्केट में मिल रही है, जो आपकी कौन सी बुक है ऑब्जेक्टिव बायोलॉजी की, उसे आप ले आइए, उससे आप अपनी प्रैक्टिस को भी स्ट्रांग बना सकते हैं। बहुत सी बुक है, किसी भी राइटर के नाम लेने की आवश्यकता नहीं, चूँकि सभी राइटर को आप जानते हैं कैसे हैं, आप लोगों को पता है, ठीक। आप मार्केट में जाइए, जो आपको अच्छे लग जाए वो बुक आप परचेज कर लीजिए, ठीक है। रस्तोगी पब्लिकेशन से लेकर किसी पब्लिकेशन का मैं नाम नहीं लेना चाहता यहाँ पे, तो आप उस बुक को परचेज कर सकते हैं मार्केट से ऑब्जेक्टिव बायोलॉजी। इसके अलावा एक काम और करिएगा, आप मेरे साथ जुड़ जाइए और मेरे साथ जब जुड़ेंगे तो मैं चैप्टर वाइज आपको सभी टॉपिक का नोट्स आपको मैं दूंगा। यह नोट्स आपके लिए फ्री होंगे। बस आपको एक चीज़ हमारे साथ परचेज करना है, वह चीज़ आपको परचेज करने की आवश्यकता बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूर आप परचेज करिएगा और सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपये में परचेज करना है आपको। उससे हम नाम देते हैं एग्जाम पॉइंट्स। एग्जाम पॉइंट्स की अगर हम बात करें तो हमारे पास बहुत से एग्जाम पॉइंट ऑलरेडी पहले से तैयार हैं और बहुत से एग्जाम पॉइंट आपको तैयार करना है। चैप्टर वाइज एग्जाम पॉइंट जो एनसीईआरटी का निचोड़ भी होता है, एग्जाम पॉइंट्स भी होती हैं, वन लाइनर होता है, कई बार मतलब एक पैराग्राफ होता है और बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसे अगर आप मेरे साथ करेंगे तो आपको बहुत लाभ मिलेगा, उसका वीडियो भी आपको मिलेगा, साथ में वो आपको उसका पीडीएफ दिया जाएगा, उसी का आपको कास्ट देना, बाकी सारी चीज़ें आपको फ्री हैं और वो आपको सिर्फ और सिर्फ कितना देना है, 99। तो पहले आप चैनल से जुड़िए, उसका जब उसकी बारी आएगी तो हम आपको बताएंगे, आप उसे परचेज करिएगा और परचेज करने के बाद उसको आप तैयारी करिएगा। वहाँ से मुझे भरोसा रहता है कि 100 जो हम करवाते हैं, 100 एग्जाम पॉइंट्स, उस 100 एग्जाम पॉइंट से मुझे पूरा भरोसा होता है कि आपका जो 100 नंबर का पेपर होगा उसमें से 70 से 75% वहीं से मिल जाता है। यानी 10,000 क्वेश्चन जो आप करते हैं, सॉरी 5,000 क्वेश्चन जो आप करते हैं उसमें से वह 5,000 प्रश्न आपका कितना कवर करता है, वह 5,000 प्रश्न आपका कवर करता है 70 टू 75%। और KVS में अगर आपने 60% से ऊपर, 70% से ऊपर अपने सब्जेक्ट में अचीव कर लिया तो आपका गुड अचीवमेंट माना जाता है, आप अपने selection process की दिशा में आगे बढ़ सकते हैं। तो ये कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट होगा, उस समय मैं आपको बताऊंगा। पहले चैनल को सब्सक्राइब करिए, एक एक करके नोटिफिकेशन की सारी चीज़ें मैं आपको बताता रहूँगा जो आपके लिए लाभदायक है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, अपने मित्रों को भी शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।